नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सबका दोस्त Saurabh Kumar और मैं स्वागत करता हूं आपके अपने हिंदी यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Saurabh Kumar एकेडमी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं विद्युत सेवा आयोग की तरफ से उत्तर प्रदेश की UPPCL की वैकेंसी निकली हुई है, उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। ठीक है, क्या-क्या एग्ज़ाम कैसे होगा, डेट कब से कब तक है, कितनी वैकेंसी निकली हुई है, कितनी जॉब के लिए आवेदन दे सकते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो है मिलती रहे। तो अब इसमें देखते हैं जो वैकेंसी निकली है विद्युत सेवा आयोग की निकली है, उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन की तरफ से निकली हुई है। और इसके अंदर देखें तो पद क्या है, lekhalipik की तरफ से कल, कलर की, कलर के लेवल की जो है वैकेंसी नहीं है इसके अंदर निकली हुई है। ठीक है, अगर हम वैकेंसी की बात करें तो अनरिजर्व जो जनरल कैटेगरी के लिए कितनी है, 45 निकली हुई है। ई डब्ल्यू एस के लिए कितनी निकली है, 10 निकली हुई है। ओ बी सी के लिए 27 निकली हुई है। एस सी के लिए कितनी निकली है, 18 निकली है। और एस टी के लिए कितनी निकली हुई है, 2 वैकेंसी निकली हुई है। अगर हम यही बात करें, आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के पास आधार कार्ड अथवा विभिन्न फो-, फोटोयुक्त पहचान पत्र का होना अनिवार्य है। तो आधार कार्ड वगैरह या आपके पास कोई भी फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड तो आपके पास होना चाहिए। ठीक है, और जो उसके बाद आपके अलग-अलग एग्ज़ाम दिन में एग्ज़ाम होंगे, जिस बाद में जो नॉर्मलाइजेशन होगा उसके मेथड से जो है आपका चयन किया जाएगा। अगर हम इसके अंदर बात करें, अगर हम यहाँ पे सैलरी की बात करें आपकी, तो सैलरी जो होगी वो सत्ताईस हज़ार से लेके सत्ताईस हज़ार से लेके छियासी हज़ार होगी। सत्ताईस हज़ार से लेके आपकी जो सैलरी होगी वो कितनी होगी, छियासी हज़ार एक सौ रुपये के करीब होगी। ठीक है, अब क्या क्या है, भारत का नागरिक होना चाहिए, न्यूनतम जो है न्यूनतम 30 शब्द प्रति मिनट की गति, आपका कम, जो कंप्यूटर है इसकी स्पीड होनी चाहिए हिंदी में, वो कितनी होनी चाहिए आपकी, कम से कम 30 शब्द जो है आप टाइप कर सकते हैं। ठीक है, टाइप कर सके हर मिनट में। अब उसकी बात करें तो आपका जो होगा क्वेश्चन, जो एग्ज़ाम होगा पहले भाग के अंदर, जिसके अंदर 50 जो होंगे क्वेश्चन आएंगे और सबका क्या होगा, एक अंक होगा। अगर आप कोई भी गलत आंसर टिक करके आते हैं तो उसका क्या होगा, 1/4 जो होगा उसका माइनस किया जाएगा। ठीक है, और उसके बाद जो आपका द्वितीय भाग होगा उसके अंदर जो होंगे अलग-अलग तरीके निम्नलिखित प्रश्न होंगे, जिसके अंदर प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा और उसका भी सेम होगा। जो आपका नेगेटिव मार्किंग जो होगी वो कितनी होगी, 1/4 की होगी। ठीक है, और जो पहला एग्ज़ाम होगा आपके पास, तो उसके अंदर कम से कम आपको पचास परसेंट अंक तो प्राप्त करने ही पड़ेंगे, ठीक है, तभी कुछ काम बनेगा। आगे बात करते हैं आपका जो अंक गणित का पेपर होगा और सामान्य हिंदी या इंग्लिश का पेपर होगा और अकाउंट्स एवं सामान्य बुक कीपिंग के बारे में जो भी है उसके बारे में एग्ज़ाम होगा आपका। ओके, तो जो अंक गणित है वो कितना होगा, पच्चीस मार्क्स का होगा, जिसके क्वेश्चन भी कितने आएंगे, पच्चीस आएंगे। हिंदी इंग्लिश का पेपर कितना होगा, पचास नंबर का होगा, ठीक है। मार्क मैक्सिमम मार्क्स कितने होंगे, पच्चीस के होंगे, तो टोटल मार्क्स जो हैं डेढ़ सौ होंगे। और आपका जो सामान्य बुक कीपिंग होगा वो पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, जिसके अंदर पचहत्तर मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। सेकंड भाग में क्या दे रखा है, जो लिखित परीक्षा होगी आपके पास, लिखित परीक्षा होगी, ठीक है, उसके अंदर भी आपको क्वेश्चन वगैरह जो दिए जाएंगे। अगला देखते हैं आपकी जो एज लिमिट की बात करें हम, तो इक्कीस साल से लेके चालीस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए, ठीक है। और जो छूट मिलेगी वो S C S T O B C को तो मिलेगी जितना मिलती है, जैसे कि ओ बी सी को तीन साल के लिए मिल गई, एस सी एस टी के लिए कितनी मिल गई, पाँच साल के लिए मिल गई, ठीक है। लेकिन ये उन्हीं को मिलेगी जो यूपी के रहने वाले होंगे, सिर्फ उन्हीं के लिए ये जो जो होगी रिजर्वेशन होगी उनके लिए, ठीक है। अब देखते हैं अगर फीस की बात करें तो कितना लगेगा, तो आपको ओबीसी और क्या ईडब्ल्यूएस और जो अनरिजर्व हो गया, ठीक है, इन सब के लिए हज़ार रुपये देना होगा। बाकी एस सी एस टी के लिए आपको कितना देना होगा, सात सौ रुपये देना होगा। बाकी सारी कैटेगरी के लिए कितना देगा आपका, हज़ार रुपये देना होगा, दस रुपये आवेदन शुल्क भी लगेगा। आप अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं U P P C L dot O R G dot O R G पे, ठीक है। अब डेट कब से कब तक स्टार्ट है, तो छः अक्टूबर से लेके सत्ताईस अक्टूबर के बीच में जो ऑनलाइन आवेदन की डेट जो है आपकी स्टार्ट होगी। और फीस भरने की भी डेट क्या होगी, छः से लेके सत्ताईस अक्टूबर तक के बीच में आपकी जो होगी डेट होगी, ठीक है। और ऑनलाइन सीबीटी की परीक्षा कब होगी, नवंबर में होगी, ठीक है, वो भी थर्ड वीक में होगी, नवंबर के तीसरे वीक के अंदर आपकी जो एग्ज़ाम वगैरह होगी। नॉर्मलाइजेशन ऐसे होता है, बाकी देख लेना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो से थोड़ी बहुत भी इन्फॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और अगर अभी मान लो यूपी, आप यूपी से बिलोंग नहीं करते, आपके कोई फ्रेंड वगैरह फैमिली सर्कल में कोई बिलोंग करता है, तो आप उन्हें वीडियो शेयर कर दें, ठीक है।
ताकि उनको थोड़ी हेल्प हो जाए। तो दोस्तों शेयर करते रहें वीडियो को, लाइक करें और कोई भी अगर डाउट वगैरह मिल गया तो कमेंट सेक्शन में बता दें मुझे। Thanks for watching.